जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है वो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज्ञानवर्धक होने वाली है। आज हम जानेंगे जैसे कि कहते हैं कि ब्रह्म मुहूर्त में ही उठना चाहिए। ब्रह्म मुहूर्त में उठने के क्या लाभ होते हैं, क्यों उठना चाहिए ब्रह्म मुहूर्त में, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में ही मिलेगी। तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे और मेरी माँ जगत जननी माँ अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। ब्रह्म मुहूर्त में जगने के अनगिनत लाभ हैं, वो सब के सब लाभ जो हैं छुपे हुए हैं और जो चीज छुपी हुई होती है वो कुछ ना कुछ चमत्कारी जरूर होती है। जिस प्रकार से हम जब रात्रि को सोते हैं तो हमारा शरीर जो है असहाय मानता है और निंद्रा अवस्था की तरफ चला जाता है। अगर हम अपने शरीर को एक पल का त्याग देना सिखाएंगे तो उस त्याग देने से कुछ ना कुछ उत्पन्न जरूर होगा। जैसा कि हम अब आपको पता है कि जब ब्रह्म मुहूर्त किसको कहते हैं, आपको पता है कि साढ़े तीन बजे से लेकर पाँच बजे के बीच में ये जो ब्रह्म मुहूर्त है बहुत ही शक्ति और बहुत ही ताकतवर होता है। इस मुहूर्त के अंदर जगने से हमारे शरीर की जो इंद्रियां हैं वो भी जागृत होती हैं और उसकी जो हम, आपको पता है कि ये जो देह है ना, ये देह परमपिता परमात्मा की है और हम अपने सुखों का त्याग करते हैं। उस समय की जो निंद्रा अवस्था होती है बहुत ही आनंदमय होती है। जब तक आप, क्योंकि हमारे वैदिक शास्त्रों में इस बात को बताया गया है और भली भांति आप इस चीज़ से परिचित भी हैं कि ब्रह्म मुहूर्त में जगने के बहुत प्रकार के लाभ बताए गए हैं और ऋषि मुनि और जो वैदिक और योग व्यक्ति जो हैं वो ब्रह्म मुहूर्त में ही जागते हैं। पहला सुख निरोगी काया। अगर आपकी काया निरोगी होगी तभी आप किसी शक्तियों को अर्जित करने की ताकत भी आपके अंदर होगी। जब तक आप अपने शरीर को आप तपाओगे नहीं और वो निरोगी हो नहीं सकती। पहला सुख जो है वो काया को निरोगी बताया गया है। हमारे शरीर के अंदर बहुत प्रकार की एनर्जी कार्य करती है। जब सुबह का जो वातावरण होता है वो प्राण वायु से भरा हुआ होता है, ऑक्सीजन से भरा हुआ होता है। जब हमारे शरीर के अंदर, आपको पता है, जब हम ऑक्सीजन का ग्रहण करेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड का त्याग करेंगे तो हमारे शरीर की जो इंद्रियां हैं, हमारे शरीर ये जो ये शरीर है, ये इसके हर अंग के अंदर परमात्मा की कृपा है, क्योंकि इसमें हार्ट, किडनियाँ और हर प्रकार के लीव, लीवर और हर प्रकार की मांसपेशियां से ये जो चीज़ बनी हुई है, ये हमारे फंक्शन तो है नहीं, ये तो परमपिता परमात्मा ने ये सॉफ्टवेयर बनाया है।
अंग
उसके अंदर अपने आप ही, लेकिन उसको एनर्जी किस समय में प्राप्त होती है, वो ब्रह्म मुहूर्त है, जब उस शरीर को एनर्जी प्राप्त होती है। परमात्मा की बनाई हुई चीज अगर उस समय अपनी परमात्मा की बनाई हुई चीज परमात्मा का ही ध्यान करे, उस समय बैठकर, जैसे कि आपको पता है कि आप सिमरन कर सकते हो, पूजा पाठ की प्रति ध्यान लगा सकते हो, घंटा घंटा दो दो घंटे ध्यान में बैठ सकते हो। जब आप ध्यान केंद्रित करते हैं, आपको पता है कि गुदाकार चक्कर से लेकर शस्त्रकार चक्रों तक ये सभी चक्रों को हमें जागृत करना पड़ता है। हमारे शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी है, उस एनर्जी को हम परम पिता परमात्मा से किस प्रकार प्राप्त करें। हमारे जो ऊपर का हिस्सा है, याद करो कि जब आप बचपन में थे, जब आप माँ के गर्भ से थे, जब बाहर निकले तो हमारा ये हिस्सा जो था कमजोर था, जिसको हम काग कहते हैं।
काग।
ये कमजोर हिस्सा है, ये परम पिता परमात्मा से हमें इससे मिलाना है और वो उसकी जो ताकत है वो ब्रह्म मुहूर्त में ही प्राप्त होगी। सुबह उठने से, क्योंकि हमने जब तक किसी चीज का त्याग नहीं किया तो नवीन चीज को हम ग्रहण कैसे कर सकते हैं। नवीन चीज को तभी ग्रहण किया जाता है जब हम त्याग करेंगे। त्याग सुख का, उस परम आनंद वही नींद निंद्रा का जो आपको उस समय उस पैर पर आ रही होगी, और उस समय की नींद जब इतनी आनंदित होती है, आप त्याग कर कर अपने आप को एक सदमार्ग के रास्ते पर चलाते हो, एक, एक सत्य के रास्ते पर चलाते हो, और उस समय आपके शरीर के ऊपर जो रोग है उनका भी त्याग होता है, शरीर निरोगी होता है, और जो हमारे शरीर के अंदर छुपी हुई शक्तियां हैं वो भी जागृत होती हैं।
सुबह की नींद बहुत प्यारी होती
ब्रह्म मुहूर्त में पूजा करने से हम अपनी शक्तियों को भी प्राप्त कर सकते हैं, हनुमान जी की शक्तियों को की कृपा भी प्राप्त कर सकते हैं, माता की कृपा को भी प्राप्त कर सकते हैं।
बलवान
और उस समय का जो माहौल होता है, उस समय का जो वातावरण होता है, बिल्कुल शांत होता है। आप किसी भी दैविक शक्तियों के दर्शन भी कर सकते हो। ब्रह्म मुहूर्त के अंदर दर्शनों की अभिलाषा रखकर अगर आप अपने आप को साधना करोगे, पूजा करोगे, याचना करोगे, तो आपको दर्शन की प्राप्ति भी होगी। ऐसे समय पर परमपिता परमात्मा की आराधना, जब समस्त संसार सो रहा होता है, उसमें कुछ लोग जो ऐसे होते हैं जो त्याग कर कर कोई कार्य को, निष्ठा को, भावना को धारण करते हैं, तो वो अपने लक्ष्य तक जरूर पहुंचते हैं।
आप अगर अपने कोई वैदिक शास्त्रों का मंत्र आपको आता है, कोई ऐसा मंत्र आता है, माँ का नवार्ण मंत्र आता है या शंकर भगवान का पंचाक्षर मंत्र आता है, अगर आप सोचो, एक कल्पना करके देखो, आप ब्रह्म मुहूर्त में शुरुआती तौर पर कोई भी काम करते हो मुश्किल जरूर लगता है, लेकिन धीरे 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 हमें उस चीज़ का अभ्यास हो जाता है और अभ्यास होने के बाद हम उन शक्तियों से वार्तालाप भी कर सकते हैं। अगर आपको शक्तियों की वार्तालाप करनी है तो ब्रह्म मुहूर्त में जागना स्टार्ट कर दीजिए। ब्रह्म मुहूर्त में अपने आप को तपाना स्टार्ट कर दीजिए। जितना शरीर तपता है उतना ही निखरता है। आपको पता है आज के समय में हार्ड वर्क नहीं रहा। लोग जिम में जाते हैं अपना पसीने को निकालने के लिए, अपने अंदर के जो अपने वेस्ट मटेरियल को निकालने के लिए। इसी प्रकार से आप सोचो, जब आप 10 मिनट 20 मिनट योग अभ्यास करोगे, उसके बाद आप पूजा साधना में ध्यान लगाकर बैठोगे, जो ध्यान ब्रह्म मुहूर्त में लगता है वो और समय में नहीं लगता। आप शुरू के समय में आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन जीतोगे आप जरूर। और हनुमान जी की कृपा, आपकी दैविक शक्तियों की कृपा के दर्शन भी आपको ब्रह्म मुहूर्त में ही हो सकते हैं। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता।